इस्राइल हमास स्युद्ध की वज़े से हिजबुल्ला और इस्राइल जंग की मुहाने पर खड़ें दोनों के वीश लगातार भीशन हमले हो रहे हैं और ऐसा माना जा रहा है कि इस्राइल कभी भी हिजबुल्ला के उपर आक्रमण कर सकता है लेकिन इस सब के बीच हिजबुल्ला भी लगातार उत्री इसराइल को हमलों से दहलाने में लगा हुआ है इसी कड़ी में हिजबुल्ला ने आईडियेफ की जारित मिलिटरी बेस पर दरजनों रॉकेट दा गे हैं इसके साथ ही हिजबुल्ला ने नकौरा नौसैनिक अड़े पर भी गोला वारूद की जड़ी लगा दी है हिजबुल्ला का कहना है कि उसने इस हमले में इसराइली सैनिकों के जमावडे पर हमला किया है साथ ही कबजे वाले कफार चौबा हिल्स पर समाकवा साइट पर भी हिजबुल्ला ने आईडियफ पर सीधा हमला किया हिजबुल्ला का ये भी कहना है कि उसने आईडियफ के रुएसित अल आलम मिलिटरी साइट पर हैवी मशीन गन से हमला किया वहीं कबजे वाले शीबा फार्म्स में भी कुछ ऐसा ही नजारा था यहां पर हिजबुल्ला ने जिबडाइन सेन इचोकी पर तावड तोड गोला बारूद और रॉकेट बरसाएं हैं इसको लेकर लेबनान के मीडिया हाउस अलमयादीन ने भी अपनी एक रिपोर्ट में कह कि दक्षड लेबनान से इस्राइल के पश्यम अल जलील पर रॉकेट का पूरा पूरा जथा दागा गया है इन हमलों को लेकर खुद इस्राइली मीडिया का कहना है कि गौर्नौट, हागलिल और गौरेन में हवाई हमलों के साइरन बजने लगे थे मीडिया रिपोर्ट के मताबिक आईडियाफ ने खुद 25 हवाई औबजेक्ट को पश्यमी अल जलील की तरफ इंस्पेक्ट किया टाइमस ओफ इसराइल ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि हिजबुला ने उत्री इसराइल पर करीब 45 रॉकेट फायर किये इस हमले से पहले आईडियाफ ने ड्रोन हमले में हिजबुला के फील्ड कमांडर अबास इबराहिम हमजा हमजा हमादा को मार गिराया था जिसके बाद हिजबुला ने ये हमला किया है IDF ने हिजबुला कमांडर अबास इबराहिम को दक्षडी लिपनान के डियर किफा में धेर किया और इसके बाद इतम तमाय हिजबुला ने इसराइल के गैलीली पर दो पहर दो बच कर 30 मिनट पर करीब 25 रॉकेट फायर कर दिये इसके बाद इसी इलाके में करीब 20 रॉकेट और फायर किये गए जिसकी वज़े से आसपास के कई इलाकों में हवाई हमले के सायरन बजने लगे थे हाला कि IDF का कहना है कि इन हमलों में नहीं कोई हताहत हुआ और नहीं कोई नुकसान हुआ है लेकिन बड़ी बात यह कि हिजबुला के रिजनल कमांडर को मार कर IDF को बड़ी कामयाबी मिली है IDF का कहना है कि हमादा हिजबुला की एक रिजनल यूनिट में ऑपरेशन्स का अधिकारी था जो की जोयया इलाके में सक्रिय था यह इलाका दक्षणी लेबनान के डेर किफा इलाके से काफी नजदीक है और यह इलाका इसरायल लेबनान बॉर्डर से बेहदी नजदीक है